कैसे हैं आप? तो बच्चों, अब हम करने जा रहे हैं Small scale industries. होती क्या हैं, क्यों एस्टैब्लिश की गई, क्या रीजन था उनको एस्टैब्लिश करने का जब बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज तो लगी रही थी हमारी कंट्री के अंदर। तो बच्चों, उसका रीजन ये था कि जो बड़ी इंडस्ट्रीज थी उससे कंसंट्रेशन हो रही थी इकोनॉमिक पावर की, मतलब कि बहुत कम लोग ऐसे थे जो बड़ी इंडस्ट्रीज लगा रहे थे, जो मोनोपोली पावर थी उनके हाथ में जाती जा रही थी, या ये कहो कि उनकी मोनोपोली क्रिएट होती जा रही थी। गवर्नमेंट ये बिल्कुल नहीं चाहती थी। गवर्नमेंट चाहती थी ज़्यादा से ज़्यादा लोग कंट्रीब्यूट करें, ज़्यादा से लोग, ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करें, हर एरिया की डेवलपमेंट हो। दैट्स वाई उन लोगों ने Small scale industries एस्टैब्लिश की। बच्चों, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का मीनिंग क्या होता है, कहाँ एस्टैब्लिश की जाती है, क्यों जरूरी है? तो सबसे पहले देखते हैं कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का मीनिंग क्या है। बच्चों, ऐसी छोटी सी इंडस्ट्री, ऐसी छोटी सी फैक्ट्री जो 91 के अंदर कहो तो उसकी इन्वेस्टमेंट अप टू 5 लाख होती थी, मतलब कि 5 लाख या 5 लाख से कम जो भी इंडस्ट्री थी, जो भी फैक्ट्री थी, उसको हमने एक कैटेगरी का नाम दे दिया, that is small scale industry. और आज के टाइम अगर हम बात करें तो ऐसी फर्म, ऐसी इंडस्ट्री जिसकी इन्वेस्टमेंट अप टू 5 करोड़ है, अप टू 5 करोड़ मतलब नॉट एक्सीडिंग 5 करोड़, हाँ, तो वो कहलाती है स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। हुआ क्या था, 1951 के अंदर प्लानिंग स्टार्ट हुई, बट 55 आते आते क्या हुआ, कार्वे कमेटी ने ये चीज रिकॉग्नाइज की, ये चीज देखी, उन्होंने उनका रोल देखा कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जो होती हैं वो कितनी ज्यादा जरूरी हैं हमारी इकोनॉमी के लिए, कहीं पे भी एस्टैब्लिश हो जाती हैं। एक छोटे से एरिया के अंदर एक बड़ी होने की बजाय अगर 10 छोटी होती हैं तो वो कितनी फायदेमंद है। दैट्स वाई उन्होंने स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज एस्टैब्लिश करनी स्टार्ट करवाई, हाँ, एनकरेज किया। तो कार्वे कमेटी ने 1955 में ये एनालाइज किया कि उनका क्या रोल है, क्या इंपॉर्टेंस है हमारी जैसी कंट्री के लिए। तो तीन टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक्स दे रखी हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की। पहली चीज, वो लेबर इंटेंसिव होती हैं। हाँ जी, लेबर इंटेंसिव का मतलब क्या है कि ये जो होती हैं लेबर इंटेंसिव टेक्निक का यूज करती हैं, जो सस्ती टेक्निक होती है बट लेबर को, ज्यादा लेबर को हायर करती है। तो इससे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, किस चीज की, अनएम्प्लॉयमेंट की। तो अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम सॉल्व करने में भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज बहुत अच्छी हैं। तो प्लानर्स ने ये देखा कि हमारा जो गोल था, लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव था फुल एम्प्लॉयमेंट का, वो इसके थ्रू भी सॉल्व हो सकता है। दैट्स वाई उन्होंने स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज एस्टैब्लिश करवाई, करनी शुरू करवाई। यस, उन्होंने बहुत लोगों की हेल्प की।
Then small scale industries की लोकेशनल फ्लेक्सिबिलिटी होती है। इसका मतलब क्या हुआ, वो कहीं पे भी एस्टेब्लिश हो जाती हैं, वो किसी के घर के अगर बैकयार्ड के अंदर जगह है तो वहाँ भी एस्टेब्लिश हो सकती हैं। इस तरह करते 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 बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट करते हैं, बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट जनरेट होती है। ऐसा नहीं है कि भैया जहाँ पे रॉ मटेरियल मिलेगा उसका वहीं पे एस्टेब्लिश करना पड़ेगा, जैसे कि लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज में होता है। उसमें इतना बल्क के अंदर रॉ मटेरियल चाहिए होता है कि अगर उन्होंने दूर एस्टेब्लिश कर ली ना, प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, इतनी ज्यादा तो उनको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भरनी पड़ेगी। यस, then आया Small scale industries जो होती है उसमें थोड़ी इन्वेस्टमेंट चाहिए होती है, थोड़ी इन्वेस्टमेंट से वो स्टार्ट हो जाता है, कहीं पे भी स्टार्ट हो जाता है। इससे क्या होता है, जो इकोनॉमिक पावर है उसका कंसंट्रेशन कुछ हैंड्स में नहीं जाता, ज्यादा लोगों के हाथ में ज्यादा पैसा जाता है। कहने का मतलब पैसा डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, ठीक है। Instead of creating a monopoly power of one और टू और थ्री फर्म्स, ये बेटर रहता है क्या कि कुछ पर्टिकुलर लोग जो हैं उनके हाथ में जाने की बजाय ज्यादा लोगों के हाथों में इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन हो, इक्वालिटी आएगी, इक्वालिटी आएगी और हमारा सोशल वेलफेयर का ऑब्जेक्टिव भी पूरा होगा। ओके बच्चों, इसके अलावा भी दो तीन कैरेक्टरिस्टिक्स और भी हैं हमारे Small scale industries की। वो क्या हैं, जैसे कि ये क्या है, बड़ी इंडस्ट्रीज के लिए सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल का काम करती हैं। यस, जो बड़ी इंडस्ट्रीज होती हैं वो कौन झमेले में पड़े, इंस्टेड ऑफ that वो क्या करते हैं, आउटसोर्स कर देते हैं अपना काम। तो आउटसोर्स किसको करेंगे, Small scale industries को करते हैं। तो Small scale industries का एस्टैब्लिशमेंट इसलिए बहुत जरूरी होता है। दूसरी चीज, जितने ज्यादा ये गुड्स बनाएँगे उतना ही हमारी इकोनॉमी ग्रो करेगी, that means हमारा जीडीपी राइज होगा। यस। और तीसरी चीज, जब इसको एस्टैब्लिश किया जाता है तो बहुत सारे कंसेशंस भी दिए जाते हैं, बहुत सारी चीजों की वजह से लोग एनकरेज होते हैं। तो कंसेशन देने की वजह से भी लोग एनकरेज होते हैं instead of going for services, मतलब कि वो इंस्टेड ऑफ कि किसी और के लिए काम करे, वो सोचते हैं कि चलो भाई अपना ही क्यों ना बिजनेस खोल लिया जाए। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है किस चीज की, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री की। बच्चों आगे बात आई कि इंपॉर्टेंस क्या है। कई बार ना ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो मैंने इसको इंपॉर्टेंस की फॉर्म में लिया, वाई SSI is important या why large scale industries are important. तो SSI, Small Scale Industries क्यों इंपॉर्टेंट होती हैं, तो हमने अगर बात करें तो इसको इस वे में लिख सकते हैं, ये एम्प्लॉयमेंट जनरेट करते हैं। रीजन अभी बताया था, जल्दी बताओ क्या था। यस, ये लेबर इंटेंसिव होते हैं। दूसरी चीज, ये क्या करते हैं, बैलेंस्ड ग्रोथ करते हैं। कैसे, क्योंकि कहीं भी इसको एस्टैब्लिश किया जा सकता है, तो रूरल एरियाज हो, चाहे आपके अंडर डेवलप्ड एरियाज हैं, इनको वहाँ पे एस्टैब्लिश करके वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर की भी डेवलपमेंट हो सकती है, वहाँ के एरिया की डेवलपमेंट हो सकती है। और तीसरी चीज़ ये इसलिए इंपॉर्टेंट होती हैं क्योंकि इसको एस्टैब्लिश करने से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करते हैं, ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करेंगे in the development process, उससे कंसंट्रेशन नहीं होती इकोनॉमिक पावर की और हमारी इकोनॉमी स्मूथ चलती रहती है। ठीक है, फिर आई बात कि Small scale industries ही इंपॉर्टेंट है तो वही क्यों नहीं एस्टैब्लिश कर लेते, लार्ज स्केल की क्या जरूरत है। हाँ, तो बात आई कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर बेस बनाने के लिए जरूरी है। हमारी कंट्री का बहुत सारा infrastructural base large scale industries पे डिपेंडेंट है, you can say yes. दूसरी चीज, ये क्या करते हैं, Small scale industry की ग्रोथ को भी प्रमोट करते हैं। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, अब कैसे ग्रोथ को प्रमोट करेंगे, मैंने अभी बताया था आपको, ये क्या करते हैं, अपने काम को आउटसोर्स करते हैं। किसको, Small scale industries को काम देते हैं, उनको काम देंगे तो क्या होगा, इनकी भी ग्रोथ उनकी भी ग्रोथ। तीसरी चीज, ये क्या करते हैं, हाई एंड टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं, यस, कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक का यूज करते हैं, ऑल्दो सोशली डिजायरेबल नहीं है, बट बच्चों एफिशिएंसी, एफिशिएंसी भी तो चाहिए ना, यस। और लास्ट में बच्चों ये बल्क में सामान बनाते हैं, तो इससे क्या होता है, इनका प्रोडक्शन कॉस्ट कम आता है, इनको प्रॉफिट मार्जिन अच्छा मिल जाता है। That's why large scale industries are also very important. Okay, तो बच्चों हमने इस वीडियो में क्या-क्या पढ़ा आपको पता होना चाहिए। Small scale industries क्या होती हैं, हाँ जी। फिर हमने पढ़ा Small scale industries की करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, एक बार जल्दी से करेक्टरिस्टिक्स रिवाइज कर रहे हैं हम। पहला क्या था, Small scale industries जो होती हैं ये एम्प्लॉयमेंट फ्रेंडली होती हैं, ये लेबर इंटेंसिव टेक्निक का यूज करती हैं। दूसरी हमने पढ़ी करेक्टरिस्टिक, इनकी लोकेशनल फ्लेक्सिबिलिटी होती है, इनको कहीं भी एस्टैब्लिश किया जाता है, इससे रूरल या ये कहो कि रीजनल इक्वालिटी आती है, कहीं भी एस्टैब्लिश करने की वजह से इसको, ठीक है। Then आया इसमें स्मॉल इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड होती है, और फिर हमने इसके अदर करेक्टरिस्टिक्स पढ़ी। ओके, तो बच्चों यहाँ पे हम अपने वीडियो को एंड कर रहे हैं। बाकी का पार्ट एक छोटी सी चीज बड़ी इंपॉर्टेंट, वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you.